So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Redmi phone में डिस्प्ले ओवर अदर ऐप्स की अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। सो, जब आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है आपके Redmi phone में, तो सिंपल आपको यहाँ पे दो मेथड का यूज़ करना होगा। पहला मेथड तो ये कि आप अपने Redmi device को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करें, या फिर अगर अपडेट अवेलेबल होगा तो सिंपल आपको अपडेट करना है। ठीक है, आपने ये दोनों तरीके यूज़ कर लिया, आपका Redmi device up to date है, फिर भी आपको प्रॉब्लम आती है तो लास्ट में आपको क्या करना होगा, आपको अपने डिवाइस के Redmi device के सर्च सेटिंग्स पे क्लिक करना है। यहाँ पे हम लोग रीसेट सर्च करेंगे और जो हमें पहला ऑप्शन मिलेगा इस पर हम लोग क्लिक करेंगे और जो होम बटन के ऊपर में जो आपको ऑप्शन मिलता है बॉटम पे रीसेट सेटिंग्स का, सिंपल आपको अपने Redmi device के जो सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना है। जैसे आप लोग रीसेट करेंगे, जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से ये प्रॉब्लम्स आ रही थी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, then आपकी प्रॉब्लम भी सॉर्ट आउट हो जाएगी। Okay, so topic is cover. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.